श्री शनिदेवाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 10 जुलाई महाशुभ योग शनिचरी अमावस्या। आठ राशियों पर शनिदेव करेंगे कृपा, यानी आठ राशि वालों के पुत्र प्राप्ति के, धन प्राप्ति के बहुत ही अच्छे योग रहेंगे। 10 जुलाई का बड़ा शनिवार है और इस दिन शनि अमावस्या है, यानी इस दिन आषाढ़ अमावस्या है, जिसे शनिवासरी अमावस्या भी कहते हैं। यानी शनिवार के दिन अगर अमावस्या हो तो शनिवासरी होती है, वहीं अगर मंगलवार के दिन हो तो भौमवासरी और सोमवार के दिन हो तो सोमवती अमावस्या कही जाती है। बारों के हिसाब से अमावस्या का महत्व बढ़ जाता है। वैसे तो अमावस्या का महत्व होता है, पितरों की पूजा की जाती है। वहीं अगर शनि अमावस्या हो तो शनिदेव की पूजा का विशेष महत्व है। इस दिन आपको शनिदेव की आराधना करनी चाहिए और सभी राशि वाले शनिदेव की पूजा करें, जिससे आपके ऊपर आ रहे सारे कष्ट दूर हो जाएं। शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए हनुमान जी की पूजा की जाती है। हनुमान जी की पूजा का विशेष महत्व होता है। जो व्यक्ति मंगलवार के दिन, शनिवार के दिन हनुमान जी की पूजा करता है, चोले चढ़ा अर्पण करता है, उनकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। तो इस दिन शनिवार भी है, तो आपको शनिदेव और हनुमान जी दोनों की पूजा करनी है पुत्र प्राप्ति की मनोकामना बोल करके। दोस्तों, किस्मत बदल जाएगी। जो व्यक्ति इस दिन उपाय करते हैं, शादी के बाद जिनको संतान प्राप्ति के योग नहीं बन पा रहे या जिनके पुत्र प्राप्ति में अड़चने आ रही हैं, उनको शनिदेव की पूजा जरूर करनी चाहिए। आप सभी जानते हैं कि शनि प्रदोष व्रत भी रखा जाता है। शनि प्रदोष व्रत करने से भी पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं। उसी प्रकार से अगर शनिचरी अमावस्या हो, उस दिन आप हनुमान जी की और शनिदेव की स्पेशल पूजा करेंगे तो आपकी 100% मनोकामना पूरी होगी। पुत्र प्राप्ति से ही मतलब नहीं है, किसी भी मनोकामना को अपने मन में धारण करके, मन में विचार करके आप पूजा कर लीजिए, आपकी मनोकामना तुरंत पूरी हो जाएगी। आपको करना क्या है वो ध्यान से सुने, जैसे मैं बता रहा हूं, और फिर राशियों के बारे में बताऊंगा उस दिन कौन कौन सी राशियां बहुत ही शुभ रहने वाली। देखो, संतान प्राप्ति अगर आप चाहते हैं तो सुबह के समय स्नान करके, स्नान करने के बाद में सूर्यदेव को जल अर्पण करना है। उसके बाद में आपको शनि मंदिर जाना है, यानी शनिदेव की आराधना करनी है। आप ध्यान से सुने, काले तिल, गुड़, उड़द, लोहे की कीलें, शीशा, काजल, सरसों का तेल, यह सारी चीजें आप लेकर के रख लें। गुड़ और काले तिल को मिक्स करके सात लड्डू बना के तैयार कर लें। अब आपको क्या करना है कि शनिदेव के सामने जाना है, सबसे पहले उनको नमस्कार करना है और कोई भी पूजा करें तो उस सबसे पहले गणेश जी को नमस्कार किया जाता है। अगर हम गणेश जी को नमस्कार करते हैं तो पूजा सफल मानी जाती है। तो गणेश जी को नमस्कार करने के बाद फिर शनिदेव की पूजा करनी है। तो एक कटोरी में तेल भर लें और आपको इससे अभिषेक करना है शनिदेव का।
ओम शनिदेवाय नमः, ऐसे बोलते हुए आपको शनिदेव की पूजा करनी है, अभिषेक करने है। आप कोई भी मंत्र बोल सकते हैं। उसके बाद में जब शनिदेव का आप अभिषेक कर लें, उसके बाद में आप काला वस्त्र शनिदेव को उड़ाना है। उसके बाद में हाथ में काला धागा बांधना है शनिदेव की में अपनी मनोकामना बोल करके। उसके बाद में उड़द और शीशा अपना चेहरा देख करके वहीं साइड में रख दें और थोड़ा सा कटोरी में तेल लेकर के अपना चेहरा देख के एक रुपये का सिक्का सात बार उसार के सिर से और वहीं साइड में कहीं भी रख दें शनि मंदिर में। उसके बाद में फिर आपको शनि चालीसा का पाठ करना है। शनि चालीसा का पाठ करें। उसके बाद में फिर आप शनिदेव के सामने अपनी प्रार्थना बोलते हुए उनको माला अर्पण कर दें, उनको भोग लगाएं जो आपने लड्डू बनाए हैं। उसके बाद जब आप भोग लगा लें, उसके बाद में आपको पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाना है। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जलाएं और जब शनिदेव की पूजा कर रहे हों तो उस समय सरसों के तेल का दीपक आपको शनिदेव के सामने जलाना है और एक सरसों का दीपक आपको पीपल वृक्ष के नीचे जलाना है। फिर आपको परिक्रमा करनी है, सात परिक्रमा कर लें और थोड़ा थोड़ा गुड़ आपको पीपल वृक्ष पर चढ़ाना है। काले तिल और गुड़ मिक्स करके आप पीपल वृक्ष पर अर्पण कर दें और इस मंत्र का आपको जाप करना है। ओम भग भवाय विद्महे मृत्यु रूपाय धीमहि तन्नो शनि प्रचोदयात्। यह शनि गायत्री मंत्र है और इसका जाप करने से आपके हर प्रकार के दुख दूर हो जाएंगे, हर मनोकामना पूरी हो जाएगी, कैसी भी मनोकामना आपकी हो। जब आप ये पूजा कर लें तो आपको शनिदेव की पूजा करनी है। शनिदेव की जब आप पूजा कर लें तो फिर शनिवार के पड़ रहा तो आपको हनुमान जी की पूजा करनी है। थोड़ा सा गाय का घी ले लें और उसमें आपको सिंदूर मिलाना है जो हनुमान जी को चढ़ाते हैं, और उससे आपको अपने हाथ से चोला चढ़ाना है हनुमान जी का। हनुमान जी को चोला चढ़ाएं और हनुमान चालीसा का पाठ करें। फिर आप भगवान शिव के सामने भी एक दीपक जला दें। अमावस्या वाले दिन पितरों की पूजा भी की जाती है। पितरों की पूजा का भी विशेष महत्व है। इस दिन पितरों के नाम से आप तर्पण करें, पितरों के नाम से पीपल वृक्ष पर दीपक जलाएं, आप जल चढ़ाएं पीपल वृक्ष पर। इससे हर प्रकार के मनोरथ पूरे हो जाते हैं, हर मनोकामना पूरी हो जाती है। तो बहुत ही अच्छा शुभ योग आप एक प्रकार से कह सकते हैं। भगवान शिव की कृपा से हर प्रकार के मनोरथ आपके पूरे होंगे। शनिदेव की कृपा होगी, हनुमान जी यानी बालाजी महाराज की कृपा होगी, जिससे आपके बिगड़े हुए सारे कार्य सिद्ध होंगे। तो बहुत बड़ा दिन है, शनिवार अमावस्या है। हनुमान जी और शिव जी की और शनिदेव की आप पूजा करें। अब मैं आपको राशियों के बारे में जानकारी दूंगा। देखो, सबसे पहली जो राशि है वह है मेष राशि, दूसरी जो राशि है वह है वृषभ राशि, तीसरी जो राशि है वह कर्क राशि, चौथी जो राशि है वह सिंह राशि, पांचवी जो राशि है वह कन्या राशि, छठवीं जो राशि है वह है मकर राशि, सातवीं जो राशि है वह है कुंभ राशि। ये राशियां विशेष ही भाग्यशाली और लकी रहने वाली हैं। इन राशि वालों को भगवान शिव का, शनिदेव का आशीर्वाद मिलेगा, बारह राशि वालों को मिलेगा, लेकिन यह राशि बहुत ही भाग्यशाली है। तो इस दिन आप इन मंत्रों का जाप करें और आप भगवान कृष्ण से भी अपनी प्रार्थना बोल सकते हैं, मनोकामना के लिए प्रार्थना कर सकते हैं, जिससे आपके सभी कार्य सिद्ध हों। तो शनिवार के दिन शनि देव की इस प्रकार से आपको पूजा करनी है। फिर शाम के समय, शाम के समय आपको पीपल वृक्ष के नीचे और शनि देव के सामने दीपक जलाना है। तो आप ये पूजा करें, आपको लाभ मिलेगा। शनिदेव की कृपा से आपके सारे बिगड़े हुए कार्य सिद्ध होंगे और पुत्र प्राप्ति के, धन प्राप्ति के, नौकरी के, कारोबार उन्नति के, हर प्रकार के आपके मनोरथ सिद्ध होंगे, हर प्रकार के कार्य आपके बनेंगे। शनिदेव की कृपा होगी। बहुत ही अच्छा शुभ योग है और काफी समय के बाद में ऐसा योग बनता है। तो मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबका भला हो सके, और जो भी चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए मेरे चैनल पर आपको हर राशि की वीडियो प्राप्त होगी। ग्रहण की जैसी स्थिति बदलती है, शुभ त्योहार कोई आते हैं, पर्व आते हैं, तो सभी की जानकारी मैं आप चैनल पर डालता हूं, आपको वीडियो अवश्य प्राप्त होगी।